अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज मैं आपके सामने बेबी फ्रॉक का बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। जिसको मैंने left pieces से रेडी किया है। तो इसकी लुक बहुत ही खूबसूरत बन गई है। आप लोगों के लिए ये ज़बरदस्त आइडिया है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहले ही पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं बनाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये फैब्रिक मैंने ले लिया है, ये मेरे पास फोर फोल्ड में है। तो सबसे पहले मैं इसका फ्रंट वाला पार्ट ले लूँगी और इसके ऊपर से ये पार्ट काट लूँगी, क्योंकि इसकी मैं इसकी ऊपर से योक वाला पार्ट बनाऊँगी। तो यहाँ पे जो है मैं मार्क करूँगी सिक्स इंच पे। तो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक्स जो है ये यहाँ से मैं निकाल लूँगी। अब इन दोनों को मैं इस तरह से बीच में से सिलाई लगाकर इसको जोड़ लूँगी।
यहाँ पे इसका बैक वाला पार्ट लूँगी। तो अब फ्रंट वाला पार्ट जो है ये इसके ऊपर मैं इस तरह से रखूँगी और जो बैक वाला पार्ट है वो दो इंच एक्स्ट्रा लूँगी, क्योंकि मैंने यहाँ पे बटन पट्टी बनानी है, इसकी वजह से मुझे बैक इंच जो है वो दो इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ रहा है। तो इस तरह से मैंने काट लिया है इस पीस को। तो अब सबसे पहले मैं इसकी नेक की cutting करूँगी। तो यहाँ से बटन पट्टी का जितना पार्ट है इसको मैं फोल्ड कर लूँगी। सबसे पहले फोल्ड करने के बाद यहाँ पे मैं मार्क करूँगी नेक की जो चौड़ाई मैं ले रही हूँ वो टू इंच है और बैक साइज़ जो है वो मैं एक इंच डीप लूँगी और फ्रंट जो है मैं टू इंच डीप लूँगी। तो यहाँ पे इसको राउंड शक्ल दे दूँगी। पहले इसकी जो है बैक की cutting करेंगे, इसके बाद मैं इसकी फ्रंट की cutting करूँगी। अब इसके फ्रंट वाले पार्ट की मैंने cutting इस तरह से कर ली है। तो यहाँ पे अब मैंने शोल्डर का साइज़ इसका लेना है। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ फाइव इंच। तो नीचे जो इसकी डाउन में जो आर्म होल का साइज़ है वो भी फाइव इंच ही लूँगी। तो यहाँ पे मैं इस तरह से आर्म होल की शेप दे दूँगी और यहाँ से ये थोड़ी सी इस तरह से फिटिंग का साइज़ देकर यहाँ पे मैं cutting कर लूँगी। यहाँ पे मैंने निशान लगाया, उसी के अकॉर्डिंग इसकी cutting कर लेनी है। cutting मैंने इस तरह से कर ली है। अब ये इसका बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट रेडी हो गया है। इसमें सिलाई लगाऊंगी दरमियान से और यहाँ पे फैब्रिक में अंदर की तरफ सपोर्ट करती हुई इसके ऊपर रखकर इस तरह से बटन पट्टी की सिलाई लगा दूँगी। अब जो पी पीस जो बचा है फ्रंट और बैक पार्ट में से, ये दोनों मेरे पास स्ट्रिप्स है इस तरह से। तो अब मैं इनकी मेजरमेंट करूँगी। इसकी जो मेरे पास विड्थ है वो ट्वेंटी इंच है और इसकी जो विड्थ है वो मेरे पास थर्टी इंच है। तो दोनों की जो लेंथ है वो मेरे पास बराबर है, फाइव इंच है इस तरह से। अब इस तरह मैं रखूँगी और ऊपर इसका इस तरह पार्ट टॉप वाला आ जाएगा। तो ये इस तरह नीचे से मैं चोट दे दूँगी। यहाँ पे मैं सबसे पहले इसकी स्टिच करूँगी।
ये स्टिच मैंने लगा दिया है। अब ये लेस है मेरे पास, तो इसको मैं हाफ में से कर हाफ कट कर लूँगी और दोनों साइडों में इस तरह से ज्वाइन कर लूँगी।
काइंडली चैनल का विज़िट करें, आपको बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइन मिलेंगे। frock design, इसके अलावा trouser design, sleeves design, neck design, हर किस्म के डिज़ाइंस और आइडियाज़ आप लोगों को मिलेंगे देखने में। तो जो भी न्यू है चैनल पे काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को फुल वॉच करें। कोई भी स्किप करने से आपका अहम पॉइंट जो है वो मिस हो जाएगा। इस तरह से अब मैंने लेस अटैच कर दी है। ये जो पैच है ये भी इस फैब्रिक में से बच गया था तो मैंने यहाँ पे अटैच कर दिया है। तो इसे ये और भी खूबसूरत लग रही है। तो यहाँ पे अगर आपके पास ये अवेलेबल ना हो तो आप इसकी जगह लेस भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से ये सारा पैच जो है मैंने इसके ऊपर अटैच कर दिया है। अब इसका जो बैक वाला पार्ट है यहाँ पे मैं ऊपर से इसकी जो बटन पट्टी वाला पार्ट है वो रेडी करूँगी। दोनों पार्ट में मैं इस तरह से सिलाई लगा दूँगी। सिलाई मैंने लगा दी है दोनों तरफ से। अब इसको इसके ऊपर बराबर करते हुए नीचे वाली साइड से मैं इसको बंद कर लूँगी। इस तरह से ये मैंने बंद कर लिया है। अब इसके फ्रंट और बैक वाले पार्ट को हम दोनों को जोड़ लेंगे शोल्डर्स को। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ऊपर से तिरछी cutting जो है वो कर लूँगी ताकि आप में से जो बिगनर्स है उनको अच्छे से समझ आ जाए। वैसे तो सिलाई की मदद से भी हम ये तिरछा जो है ये कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये इस तरह से मैंने बैक पार्ट जोड़ लिया। अब इसकी नेक पे मगज़ी लगाऊंगी। तो मगज़ी के लिए मुझे अरे में फैब्रिक चाहिए तो मैं इस तरह से फोल्ड करूँगी और यहाँ पे 1.5 इंच की इस तरह से पट्टी निकाल लूँगी। इस तरह से ये स्ट्रिप मैंने ले ली है। अब सेंटर में से इसको मैं जोड़ लगाकर सेट कर दूँगी। इसकी चौड़ाई जो है वो मेरे पास 1.5 इंच है। तो यहाँ से मैं स्टार्ट करूँगी लगाना, मगज़ी लगाना। एक एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए हमने ये स्ट्रिप लगाती जानी है। ये इस तरह से स्ट्रिप मैंने लगा दी है।
अब इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसके ऊपर से स्टिच लगा देंगे। बहुत ही आसान है ये फ़्रॉक बनाना, इसमें ज़रा सी भी मुश्किल नहीं है। अगर आप मेरे पैटर्न को फॉलो करोगे तो आपको कभी भी कुछ भी मुश्किल नहीं पेश आएगी। तो इस तरह से मैंने ये ऊपर वाला पार्ट जो है योक मैंने बना ली है। तो अब इसकी ये शोल्डर वाला साइड साइड है, तो यहाँ पे भी मैं इसी तरह रेप से पट्टी निकालूंगी और दोनों साइडों में शोल्डर में अटैच करके अंदर की तरफ फोल्ड कर दूँगी इस तरह से। अब इसके बीच में पहले मैं छोटे-छोटे कट लगाऊंगी और इसके बाद इसको अंदर की तरफ फोल्ड करूंगी ताकि ये फोल्ड करने में मुझे आसानी रहे। अब इस तरह से अंदर की तरफ मोड़ कर मैंने ये ऊपर से इस तरह से स्टिच लगा दिया है दोनों साइडों से। अब जो टॉप वाला पार्ट है ये हमारा ऊपर से रेडी हो गया है। अब हमने इसके नीचे योक वाला पार्ट लगाना है, तो ये स्ट्रिप्स है मेरे पास। यहाँ पे मैंने इस तरह से मोटा टांका करके धागा डाल दिया है दोनों साइडों में, और बड़े फैब्रिक में भी इसी तरह से मैंने ये धागा डालकर इसी तरह से ही ये फैब्रिक कर दिया है टांका बड़ा करके। तो अब हम इसको दोनों को जोड़ लेंगे चोट डालकर। तो इस तरह से मैंने चोट डालकर दोनों को जोड़ लिया है। यहाँ पे ये वाला पार्ट इसके ऊपर मैं बराबर को रखते हुए इसको जोड़ दूंगी। तो अब इसके बैक वाला जो पार्ट है वो भी सेम मैंने इसी तरह रेडी किया है, तो ये भी पार्ट मैं इसके साथ ज्वाइन कर लूँगी। तो ये मैंने दोनों पार्ट जो है ये ज्वाइन कर लिए हैं। तो अब हमने इसकी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे, पहले एक साइड पे और इसके बाद इसकी दूसरी साइड पे। सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसकी नीचे से इस तरह से फोल्डिंग करके हम सिलाई लगा लें। तो ये मेरी फ़्रॉक की फ़ाइनल लुक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। बहुत ही खूबसूरत बनी है, बहुत ही खूबसूरत आप लोगों के लिए डिज़ाइन आइडियाज़ है। सिक्स ये सिक्स मंथ से एक साल की बच्ची के लिए ये बेस्ट है। तो आप लोगों के पास अक्सर घर में इस तरह के पीसेस बच जाते हैं, तो बेहतरीन आइडिया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स के साथ। इंशाअल्लाह आप नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।